हेलो फ्रेंड्स, मैं VIKASH TIWARI एक बार फिर आपके पसंदीदा चैनल एजुकेशन हब टी पर लाया हूँ। आज मैं Biology MCQ की नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों ये वीडियो जो है आज से मैं 50 प्लस क्वेश्चंस रखने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपके Biology के जो क्वेश्चंस हैं वो जल्द से जल्द समय में कंप्लीट हो सकें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर 26 से स्टार्ट करते हैं आज। कल की वीडियो में क्वेश्चन 25 तक कंप्लीट हो गया था। तो पहला क्वेश्चन है आज का, दही, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो दूध का दही में परिवर्तन जो है, एक ऑप्शंस हमारे पास हैं, बैक्टीरिया द्वारा, विटामिन द्वारा, एंजाइम द्वारा या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपके पास हो जाएगा दोस्तों बैक्टीरिया के द्वारा। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बैक्टीरिया द्वारा दूध का दही में परिवर्तन होता है। आपसे मैं जानना चाहूँगा दोस्तों कि ये कौन सा बैक्टीरिया होता है जिसके कारण दूध का दही में परिवर्तन होता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ ताकि हमारा और आपका कांटेक्ट बना रहे। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से किस फसल में नील हरित शैवाल मुख्यतः जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं या प्रयोग होते हैं? ऑप्शंस हमारे पास हैं गेहूं, चना, धान या सरसों। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी धान। धान की खेती में नील हरित शैवाल जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होता है? कौन जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होता है या होते हैं? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं, सॉरी देखते हैं, पहला एजोला, नील हरित शैवाल, अल्फा अल्फा एंड नाइट्रोलिन। तो अब हमारे पास इसका ऑप्शन है 2 4, 1 2 4, 2 3 4 और 1 2 3। तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो एजोला है वो भी एक नील हरित शैव-, ये भी एक शैवाल ही है और ये भी जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। और नील हरित शैवाल जो है ये तो अभी ऊपर के क्वेश्चन में ही चर्चा हुई कि धान की खेती के लिए सबसे उपयुक्त ये है, जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो अल्फा अल्फा है ये भी क्या है, ये भी जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ये भी एक शैवाल ही है। ठीक है, तो यहाँ पे हम और नाइट्रोलिन जो है, नाइट्रोलिन जो है ये जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 1 2 3। ठीक है, 1 2 3 राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 29।
निम्नलिखित में से कौन एक जैविक उर्वरक है? ठीक है, तो देखिए जैविक उर्वरक से ही, जैव उर्वरक से ही रिलेटेड क्वेश्चन सभी चल रहे हैं यहाँ पे। तो हमारे ऑप्शंस यहाँ पे दे रखे हैं, देखते हैं। ऑप्शन है यूरिया टू कॉमा फोर डी, फिर है स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और देन है एजोला। तो देखिए अभी ऊपर के क्वेश्चन में आया था एजोला, तो एजोला यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी, समुद्री खरपतवार निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? ऑप्शंस हमारे पास हैं गंधक का, क्लोरीन का, ब्रोमीन का या आयोडीन का। तो जो समुद्री खरपतवार है ये बहुत ही प्रचलित क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में आ चुका है और इसका राइट आंसर है आयोडीन। ठीक है, तो समुद्री खरपतवार जो है आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ईस्ट और मशरूम हैं, तो ईस्ट और मशरूम क्या होते हैं? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं शैवाल, एल्गीज, जिम्नोस्पर्म, नग्न बीजी या विकृत बीज, फफूंद, फंजाई या गांठदार जड़ें, ट्यूबरस रूट्स। तो जो ईस्ट या मशरूम जो होती हैं वो एक प्रकार की फंजाई होती है, फफूंद होती है। ठीक है, और मशरूम की तो सब्जी भी खाई जाती है, आप लोगों ने शायद खाई होगी, काफ़ी अच्छी बनती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सूक्ष्म जीवाणु बैक्टीरिया को देखा जा सकता है। ऑप्शंस हैं हमारे पास खाली आँख द्वारा, हैंड लेंस द्वारा, कंपाउंड खुर्दबीन द्वारा या इलेक्ट्रॉन खुर्दबीन द्वारा। खुर्दबीन यहाँ पे माइक्रोस्कोप की ये बात कर रहा है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप या इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। ठीक है, तो सूक्ष्म जीवाणु जो है या बैक्टीरिया जो है वो कंपाउंड माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा जा सकता है, जिसका राइट आंसर यानी कि हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कुस्कुट अमरबेल कुस्कुटा है, क्या है? ऑप्शंस हमारे पास हैं आंशिक तना परजीवी, पूर्ण तना परजीवी, आंशिक मूल परजीवी और पूर्ण मूल परजीवी। देखिए अमरबेल जो है वो एक परजीवी है, ये तो सभी को पता होता है, लेकिन ये कैसा परजीवी है ये यहाँ पे देखिए दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्ण तना परजीवी। ठीक है, क्योंकि इसे पूर्ण रूप से जो है इसके तने जो है दूसरे पेड़ की शाखाओं पे जो है तने पर फैले रहते हैं, उसी से जो है आ, के सहारे ये जीवित रहते हैं, इसलिए जो है इसको परजीवी बोला गया है, क्योंकि पूर्ण पूरा का पूरा इसका जो तना होता है वो दूसरे पेड़ पे जो है छाया रहता है, उसी के सहारे आगे की ओर ऊपर की ओर बढ़ता है।
ये एक आरोही लता का भी एक एग्जाम्पल है ये, ठीक है। तो ये इसलिए इसको कहाँ रखा गया है, पूर्ण तना परजीवी इसको कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किसी पौधे का खाद्य चालन ऊतक है। किसी पौधे का खाद्य चालन ऊतक है। खाद्य चालन ऊतक कौन सा है यहाँ पे ये हमें बताना है। तो जाइलम जो है, फ्लोएम, पैरेन्काइमा या कैलेनकाइ-, कॉलेनकाइमा, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। किसी पौधे का खाद्य चालन जो है वो फ-, खाद्य चालन ऊतक जो है वो फ्लोएम होता है, ठीक है। खाद्य चालन ऊतक जो है वो क्या है, फ्लोएम होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं बाह्य दल, पंखुड़ी, पुंकेसर, वर्तिका और वर्तिकाग्र। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा पुंकेसर। पौधे के किस भाग को प-, केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? पुंकेसर को। पुंकेसर को केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। पुंकेसर को केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है या इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किसी वृक्ष को अधिकतम हानि निम्न में से कैसे पहुंचती है? ठीक है, अगर किसी वृक्ष को, अ, बहुत हानि पहुंचानी है तो कैसे पहुंचाई जा सकती है? ऑप्शंस हमारे पास हैं, उसकी पत्तियों में से आधी का नाश कर दिया जाए, यानी कि पत्तियां जो है उसकी काट डाली जाए, तोड़ दी जाए, सभी पत्तियों को तोड़ दिया जाए या काट दिया जाए, उसकी आधी शाखाओं का नाश कर दिया जाए या उसकी छाल का नाश किया जाए। तो इसका राइट आंसर आपके पास हो जाएगा फ्रेंड्स, उसकी छाल का नाश कर दिया जाए, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो ह्रास होता है पेड़ को वो उसकी छाल से ही होता है। यदि उसकी छाल, उसका तना जो है वो काम नहीं करेगा तो आगे वो वृक्ष काम नहीं करेगा, ठीक है, पनप नहीं सकता है वो। अगला क्वेश्चन हमारा है, पौधों में रस आरोहण चढ़ाव चढ़ाव जो है वो किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं मज्जा, मज्जा, फ्लोएम, कैम्बियम और जाइलम, ठीक है। तो देखिए पौधों में जो रसारोहण होता है या चढ़ाव जो होता है वो हमारा किसके द्वारा होता है? वो जाइलम के द्वारा होता है। जो भी जल को ग्रहण करने की जो प्रक्रिया है वो किसके द्वारा होती है? वो जाइलम के द्वारा होती है। तो रसारोहण की भी प्रक्रिया किसके द्वारा होगी? जाइलम के द्वारा होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, पौधों का जल मूल रोमों तक किस दबाव से पहुंचता है? ठीक है, जो पौधों का जो जल है वो मूल रोम जो होते हैं उन तक जो है किसके कारण पहुंचता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस हमारे पास हैं वायुमंडलीय दाब, केशिका दाब, मूल दबाव या परासरण दबाव, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा परासरण दबाव, ऑप्शन डी, ठीक है। पौधों का जो जल है वो मूल रोमों तक परासरण दबाव से पहुंचता है या परासरण दबाव के कारण सॉरी, परासरण दबाव के कारण पहुँचता है। अगला क्वेश्चन है, कुनैन जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है वह प्राप्त होती है। तो कुनैन जो मलेरिया के लिए औषधि है वो किससे प्राप्त होती है, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो ऑप्शंस हमारे पास हैं आवृत बीजी पादप, बैक्टीरिया, यीस्ट या शैवाल। ठीक है, आवृत बीजी यानी कि यहाँ पे ये बात कर रहा है एनजीओ एंजियोस्पर्मी प्लांट्स की। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा एंजियोस्पर्मी प्लांट्स। ठीक है, जो सिनकोना होता है उसी से जो कुनैन, सिनकोना नामक पेड़ होता है उसी से कुनैन प्राप्त किया जाता है, जो कि मलेरिया के लिए उपयोगी होता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहा है कथन, कथन और कारण यहाँ पे दे रखे हैं। कुछ जीवाणु अपना भोजन संश्लेषित करते हैं। ठीक है, और फिर कारण दे रखा है इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है। देखिए जो बैक्टीरिया होते हैं उसमें कुछ बैक्टीरिया अपना भोजन तो संश्लेषित करते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आपका ए तो सही है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कारण दे रखे हैं कि इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है वो पाया जाता है। भैया ऐसी कोई बात नहीं है कि हरा हरित लवक पाए जाने की वजह से ये बैक्टीरिया अपना भोजन संश्लेषित करते हैं, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर जो मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी, यानी कि ए सही है लेकिन आर गलत है। ठीक है, तो क्वेश्चन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है? ठीक है, मतलब कोई जो जीव डूबकर किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसका पता लगाने के लिए किस प्रकार के जीवों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस हैं, ऑप्शन है <coughs> ऑप्शन हमारे पास है लाइकन, प्रोटोजोआ, साइनोजीवाणु, डाइटम। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी डाइटम। ठीक है, डाइटम जो है एक प्रकार का शैवाल है जो कि पानी में तैरता रहता है। ठीक है, पानी में क्या करता रहता है, फ्लोट करता रहता है, तैर, तैरता रहता है। और इसी का प्रयोग जो है डूबने से अगर किसी की मृत्यु हुई है तो उसका पता लगाने के लिए जो है डाइटम का ही प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ जल में तैरने वाला शैवाल जो डाइटम है, और इसके साथ साथ एक और होता है वॉलवॉक्स। ठीक है, जिसका नाम क्या है फ्रेंड्स, वॉलवॉक्स है। ठीक है, V O L V O X. ठीक है, वॉलवॉक्स। तो वॉलवॉक्स भी जो है वो उसका भी प्रयोग किया जा सकता है इसकी जगह। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस फल का विकास पुष्प कर्म क्रम में होता है? किस फल का विकास पुष्प क्रम में होता है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं सेब, अमरूद, अनानास और अंगूर। ठीक है, तो यहाँ पे जो अनानास है, अनानास का विकास जो है वो पुष्प क्रम में होता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनानास। अनानास का विकास पुष्प क्रम में होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, किस फल में असली और नकली फलों के गुण सम्मिलित होते हैं? देखिए यहाँ पे बात है असली और नकली फल क्या होते हैं, तो असली और नकली फलों की ये भी जो है टाइप है ये, ठीक है। एक्चुअली कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें फलों के निर्माण में पुष्प के जो भाग होते हैं, जैसे कि पुष्पासन या दलपुंज होता है, तो वो इसमें भाग लेते हैं, ठीक है, पौधे के फल के निर्माण में भाग लेते हैं। और ऐसे जो फल होते हैं उनको जो है फॉल्स फ्रूट कहा जाता है, नकली फल कहा जाता है। और ऐसे ही जो सत्य फल या ट्रू फल जो होते हैं, असली जो होते हैं, फ्रूट्स कहे जाते हैं, उसमें क्या होता है, इसमें जो है अंडाशय से बनने वाले फल जो होते हैं, जो फल अंडाशय से बनते हैं उनको यहाँ पे असली फल कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि दोनों के गुण किसमें सम्मिलित हैं, तो ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पे, केला, आम, बादाम और काजू, ठीक है, केला, आम, बादाम और काजू। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी काजू, क्योंकि काजू में असली और नकली दोनों ही फलों के गुण सम्मिलित होते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वृक्ष की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है। वृक्ष की आयु वर्षों में, वृक्ष की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है किसके द्वारा? तो ऑप्शन हमारे पास है इसके भार द्वारा, फिर है इसकी ऊंचाई द्वारा, इसमें वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर, या इसकी जड़ों की लंबाई द्वारा। तो देखिए ये फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है या इसका आंसर जो है वो बहुत ही आसान है और ये उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को पता होगा, क्योंकि इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसमें वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर वृक्ष की आयु निर्धारित की जाती है। और वो कौन सा मेथड होता है, तो वो मेथड होता है कार्बन 14, ठीक है, या कार्बन डेटिंग जिसको बोलते हैं, ठीक है। कार्बन डेटिंग के बेसिस पे जो है वृक्ष की आयु पता की जाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भ्रूण कोश में स्थित द्वितीयक केंद्रक से नर युग्मक का संयोजन कहलाता है। भ्रूण कोश में जो स्थित जो सेकेंडरी न्यूक्लियस है उससे जब नर युग्मक जो है मेल जायगोट का जब संयोजन होता है तो उस प्रक्रिया को जो है क्या कहा जाता है, ये बताना है हमें यहाँ पे। तो इसका ऑप्शन इसके देखते हैं। ऑप्शन है हमारे पास निषेचन, अनिषेक जनन, ठीक है, त्रिसंलयन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा friends option number C triple fusion जो है, triple fusion option C right answer हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, द्विनिषेचन डबल फर्टिलाइजेशन की क्रिया है। तो ऑप्शंस हमारे पास हैं दो नर युग्मकों का संयोजन, नेक्स्ट ऑप्शन है अंडकोशा व दो नर युग्मकों का संयोजन, फिर है एक नर युग्मक का अंडकोशा से दूसरे का द्वितीयक केंद्रक से संयोजन। तो डबल फर्टिलाइजेशन जो है उसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा एक नर युग्मक का अंडकोश से दूसरे की सेकेंडरी केंद्रक से संयोजन, ठीक है, द्वितीयक केंद्रक से संयोजन। नर युग्म जो होता है उसके अंडकोश का जो है संयोजन जो है वो किससे होता है, दूसरे के सेकेंडरी न्यूक्लियस से संयोजन होता है, तो वहाँ पे डबल फर्टिलाइजेशन की क्रिया कही जाती है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाइड्रोफाइट कहते हैं, हाइड्रोफाइट किसे कहा जाता है? तो हाइड्रोफाइट जो है ऑप्शंस हमारे पास हैं समुद्र सामुद्रिक जानवर को कहा जाता है, जलीय पौधे को कहा जाता है, एक पौधीय रोग को या जड़ रहित पौधे को। ठीक है, तो ऑप्शन आ, हमारे पास ये है और इनका राइट आंसर आपको मिल जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये कि जलीय जो पौधा होता है उसी को जो है हाइड्रोफाइटा या हाइड्रोफाइट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों की आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषण निम्न के माध्यम से करते हैं। तो जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों की आवश्यकता, जिसको पौधों की आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषण निम्न के माध्यम से, किसके माध्यम से वो जो है पौधे इसको जो है अवशोषित करते हैं, ये हमें यहाँ पे बताना है। ठीक है, अधिकतम मात्रा किसके द्वारा जो है ये ग्रहण करते हैं। तो ऑप्शंस हमारे पास हैं कि भ्रूणीय जोन से, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है बढ़त बिंदु से, फिर है दीर्घीकरण जोन से, और नेक्स्ट है जड़ों के बालों से। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा जो जो रूट होती है उसके जो रेशे होते हैं या बाल इस यहाँ पे बोला गया है, ठीक है, तो उसी से जो है यहाँ पे जल की अधिकतम मात्रा जो है पौधे एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ले लेते हैं। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, जड़ों के बालों से। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 49, एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर हैं। एपीफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर हैं। ऑप्शंस हमारे पास हैं भोजन के लिए, यांत्रिक अवलंब के लिए, छाया के लिए या जल के लिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा यांत्रिक अवलंब के लिए। ठीक है, यांत्रिक अवलंब के लिए एपीफाइट्स वे पौधे होते हैं जो दूसरे पौधों पर या अन्य पौधों पर जो है यांत्रिक अवलंबन के लिए निर्भर करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है मरुस्थलीय पौधों की जड़ें लंबी होती हैं क्यों?
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि मरुस्थलीय पौधों की जड़ें जो है लंबी होती हैं और क्यों है, होता है ऐसा? तो भूमि का उच्च तापमान जड़ों को लंबा होने होने हेतु प्रोत्साहित करता है। दूसरा है, जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती हैं, भूमि में पानी नहीं होता है, अतः सख्त होकर जड़ों पर दबाव डालती हैं जिससे वे लंबी हो जाती हैं। जड़ें सूर्य सूर्य की गर्मी की विपरीत दिशा में बढ़ती हैं। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि भैया आप सभी को पता होगा कि मरुस्थल में क्या होता है, पानी की कमी होती है और पौधों को क्या चाहिए, पानी चाहिए, ठीक है, बिना पानी के तो जीवित ही नहीं रह सकते हैं। तो इसलिए जो है मरुस्थलीय पौधों की जो जड़ें होती हैं वो पानी की तलाश में लंबी हो जाती हैं, ठीक है, काफ़ी गहराई तक पेड़ों की जड़ें जो है चली जाती हैं जब तक उन्हें पानी प्राप्त नहीं होता है। कुछ पेड़ तो ऐसे होते हैं जितने ऊपर दिखते हैं उससे कई गुना गहरे जो है वो जड़ों में होते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा है, शुष्क जलवायु के भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को कहते हैं, ठीक है। शुष्क जलवायु के जो भली भांति अनुकूलित एडॉप्टेड एडॉप्टेड जो प्लांट्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो हमारे पास ऑप्शन है अधिपादप, मरुद्भिद, जलोद्भिद या मध्यपादप, ठीक है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा मरुद्भिद, ठीक है। शुष्क जलवायु की बात कर रहा है तो मरुद्भिद ही होंगे जो मरु में जिनका उद्गम हुआ होगा, जहाँ से वे उत्पन्न हुए होंगे मरु में, तो मरु मरुस्थल की बात करता है ना मरुद्भिद, तो वहीं से आप समझ सकते हैं कि शुष्क जलवायु की बात कर रहा है, तो ये क्या हो जाएंगे, मरुद्भिद हो जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा है, नीचे दिए गए पौधों और उनके खाद्य भाग के युग्मों का में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन हमारे पास हैं अदरक, अदरक का जो प्रकंद है वो खाया जाता है, प्याज में जो मांसल पर्ण होते हैं वो खाए जाते हैं, आलू जो है वो मूल है वो खाई जाती है, आलू का पार्ट जो मूल होती है, मतलब अदरक जो है एक प्रकंद होती है ऐसा बोला गया है, आलू मूल है ये बोला गया है, प्याज मांसल पर्ण होता है ये बोला गया है, नारियल जो है भ्रूण पोष होता है उसका वो पार्ट खाया जाता है। तो यहाँ पे ये हमें बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो आप सभी को पता होगा, सबसे आसान है ये कि आलू जो होती है, जो खाने वाला पार्ट होता है वो उसमें क्या होता है, तना होता है। आलू जो है जो हम लोग खाते हैं वो क्या है, एक प्रकार की तना है, मूल नहीं है, तो ये यहाँ पे गलत दे रखा है। अदरक एक प्रकंद होता है, प्याज मांसल पर्ण है बिल्कुल सही है, और नारियल भ्रूण पोष होता है। तो नेक्स्ट हमारा है, निम्नलिखित पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है? <coughs> तो ऑप्शंस हमारे पास हैं, देखिए तना नहीं है ऐसा पूछा गया है, नहीं है, ठीक है। तो पहला है गन्ना, फिर है अदरक का, आलू का या शकरकंद का। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो संग्रह अंग की यहाँ पे बात कर रहा है तो संग्रह अंग जो है वो गन्ने में भी है, अदरक का भी होता है, आलू का भी भाग जो है अंग जो है तना है, संग्रह अंग तना होता है, और यहाँ पे जो शकरकंद होता है उसका संग्रह अंग तना नहीं होता है। ठीक है, तो ये यहाँ पे हमारा गलत हो जाएगा और यही हमारा क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित मसालों में से कौन सी एक पुष्प कलिका होती है? ठीक है, तो ऑप्शन हमारे पास है जीरा, काली मिर्च, लौंग और हल्दी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा लौंग। लौंग एक पुष्प कलिका होती है। एक ही कुल के, नेक्स्ट है, एक ही कुल के सदस्य हैं। ऑप्शंस हमारे पास हैं कपास व प्याज, सूरजमुखी व गुड़हल, गुड़हल व कपास या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुड़हल व कपास, ये एक ही कुल के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट हमारा है निम्नलिखित में से में कौन सी खाई जाने वाली फफूंद है? ऐसी कौन सी फफूंद होती है जो खाई जाती है? ठीक है, तो ऑप्शन हमारे पास हैं म्यूकर, नेक्स्ट है मार्केला, पिक्सनिया या अस्टिलेमो। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मार्केला। ठीक है, मार्केला फफूंद जो है वो खाने योग्य होती है या खाई जाती है। नेक्स्ट है पादप जगत का उभयचर संज्ञा किसे प्रदान की गई है? पादप जगत के उभयचर की संज्ञा जो है किसे प्रदान की गई है? तो ऑप्शन हमारे पास हैं जटिल आंतरिक संरचना वाले टेरिडोफाइट्स को, एक कोशिकी शैवालों को, सरल आंतरिक संरचना वाले ब्रायोफाइट्स को या एक कोशिकी अचल शैवालों को। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कि ऑप्शन सी सरल आंतरिक संरचना वाले ब्रायोफाइट्सों को पादप जगत का उभयचर संज्ञा प्रदान किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है अबीजी पादप जिसमें संवहन ऊतक पाया जाता है। अबीजी पादप जिसमें संवहन ऊतक पाया जाता है, तो ऑप्शंस हमारे पास हैं ब्रायोफाइटा में, टेरिडोफाइटा, अनावृत बीजी या आवृत बीजी। ठीक है, अबीजी पादप की यहाँ पे देखिए बात की गई है, ठीक है, जिसमें संवहन ऊतक पाया जाता है, तो <clears throat> इसका राइट आंसर हो जाएगा <clears throat> टेरिडोफाइटा। ठीक है, टेरिडोफाइटा जो है ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अबीजी पादप जिसमें संवहन ऊतक पाया जाता है। जी हाँ, क्योंकि जो भी ये जो है दो पार्ट्स में देखिए डिवाइड होता है प्लांट किंगडम, एम्ब्रायो, एम्ब्रायोफाइटा और थैलोफाइटा, ठीक है। तो और जो एम्ब्रायोफाइटा है वो टेरिडोफाइटा और ब्रायो ब्रायोफाइटा दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, ठीक है। तो टेरिडोफाइटा जो है, टेरिडोफाइटा में संवहन ऊतक और भ्रूण दोनों ही उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पे संवहन ऊतक की बात की गई है, ब्रायोफाइटा में संवहन ऊतक नहीं पाया जाता है, ठीक है। और टेरिडो, ये अनावृत बीजी और आवृत बीजी जो हैं ये टेरिडोफाइटा के ही पार्ट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेन हम यहाँ पे देखेंगे क्या, टेरिडोफाइटा। तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा टेरिडोफाइटा, जिसमें संवहन ऊतक पाया जाता है। नेक्स्ट हमारा है द्विगुणित टू एन गुरु बीजाणु मातृकोशा से सीधे ही द्विगुणित भ्रूण कोश के निर्माण को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं द्विगुणित बीजाणुता, अपस्थानिक भ्रूणता, उभय मिश्रण या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ये द्विगुणित बीजाणुता, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा द्विगुणित बीजाणुता। द्विगुणित गुरु गुरु बीजाणु मातृकोशा से सीधे जब द्विगुणित भ्रूण कोश का निर्माण करते हैं तो उसे द्विगुणित बीजाणुता डिप्लोस्पोरी डिप्लोस्पोरी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है मक्के के भुट्टे में लंबे रेशमी बाल हैं। ये जो हाँ भुट्टा आप लोगों ने देखा होगा मक्के का, तो उसमें जो है जो बाल जैसे रेशम निकलते निकले रहते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, यहाँ पे ये बात की गई है। तो पहला ऑप्शन हमारे पास है बीज आवरण की अतिवृद्धियाँ, लंबी वर्तिकाएं जो पराग करों कणों को ग्रहण करने में सहायक होती हैं, स्थूल मंजरी पुष्प कर्म की अतिवृद्धियाँ, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लंबी वर्तिकाएं जो पराग कणों को ग्रहण करने में सहायक होती हैं। नेक्स्ट है नारियल, आम व बादाम के फल होते हैं। कैसे फल होते हैं, ये कैटेगरी यहाँ पे देखिए बतानी है कि नारियल, आम और बादाम जो है वो किस कैटेगरी के फल होते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन हमारे पास हैं सरस फल यानी बेरी, ड्रूप, फॉलिकिली और नट, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ड्रूप। ये क्या होते हैं, ये अष्टफल या ड्रूप के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है निम्न रेशों में से कौन पौधों के तने का उत्पाद नहीं है। तो ऑप्शन हमारे पास हैं सन, पटसन, जूट और कपास, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कपास, जो कि तने का उत्पाद नहीं है, ठीक है। बाकी सभी तने से प्राप्त, सन, जूट और पटसन ये सभी तने से प्राप्त किए जाते हैं, जबकि कपास जो है वो तने का उत्पाद नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा है निम्न अधोभूमि उत्पादित सब्जियों में से कौन सी एक रूपांतरित जड़ है। रूपांतरित जड़ की देखिए यहाँ पे बात की गई है। ऑप्शंस हमारे पास हैं आलू, बंडा, शकरकंद और जिमीकंद। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा शकरकंद जो है वो यहाँ पे एक रूपांतरित क्या है, जड़ है। ठीक है, नेक्स्ट है लौंग। लौंग क्या है? तो लौंग है तना की गांठें, जड़ की गांठें, बंद कलियां या बीज। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा लौंग जो है वो बंद कलियां होती हैं। ठीक है, पुष्प कलियों कलियां भी कहा जाता है, पुष्प कली भी इसको कहा जाता है या बंद कलियां कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है घटपर्णी। नेक्स्ट क्वेश्चन है घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? ठीक है, तो ऑप्शंस हमारे पास हैं स्तंभ, नेक्स्ट है पत्ता, अनुपर्ण या पर्णवृंत। तो देखिए घट के रूप में जो रूपांतरित होता है वो क्या होता है, लीफ होती है, पत्ती जो होती है वही घट के रूप में रूपांतरित होती है। ये बात हम लोगों ने कल की वीडियो में चर्चा की थी, निपेंथिस पेड़ के बारे में जब हम लोगों ने चर्चा की थी तो उसमें मैंने बताया था कि जो पत्ती होती है वो क्या करती है, उसका पीछे का भाग घड़े का आकार ले लेती है और आगे का जो पार्ट होता है वो एक ढक्कन जैसा, ढक्कन जैसा रूप ले लेती है। ठीक है, तो ये इसीलिए इसको घटपर्णी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है यदि किसी उभयलिंगी पुष्प में पुमंग और जायांग अलग अलग समय पर परिपक्व होते हैं तो इस तथ्य को क्या कहा जाएगा या क्या कहते हैं? ऑप्शन हमारे पास हैं भिन्न काल पक्वता, स्व अनिषेच्य उभयलिंगता, विषम युग्मन या एक संगमनी। ठीक है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए भिन्न काल पक्वता कहा जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पौधे के कौन से भाग हल्दी से हल भाग से हल्दी प्राप्त होती है? ठीक है, तो यहाँ पे बताना है किस पार्ट से हल्दी प्राप्त होती है। तो ऑप्शन हमारे पास हैं जड़, फल, पुष्प या तना। तो तने से हल्दी प्राप्त होती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी तना। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी तना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 68, निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित स्तंभ है? निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित स्तंभ है ये हमें यहाँ पे बताना है। ऑप्शन हमारे पास हैं गाजर, ठीक है, शकरकंद, नारियल और आलू। तो रूपांतरित स्तंभ की बात यहाँ पे यानी कि तने की बात कर रहा है, तो रूपांतरित तना जो है वो आलू होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आलू जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 69, हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा है? ठीक है, हल्दी के खाने लायक हिस्सा यहाँ पे बात कर रहा है, तो ऑप्शंस हमारे पास हैं <coughs> जड़, प्रकंद, फल या कंद। ठीक है, तो हल्दी जो है, हल्दी का खाने लायक भाग जो होता है वो प्रकंद होता है। ठीक है, खाने लायक भाग कौन कौन सा होता है? वो प्रकंद होता है। ठीक है, तना भी बोल सकते हो आप। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, किस कुल में नर तथा मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं? किस कुल में नर तथा मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं? ऑप्शंस हमारे पास हैं मालवेसी, क्रूसीफेरी, कुकुरबिटेसी और सोलोनेसी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कुकुरबिटेसी, ऑप्शन सी। ठीक है, जिसमें नर तथा मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, नारियल में खाने योग्य भाग है। तो नारियल में खाने योग्य भाग यहाँ पे देखिए ऑप्शंस हमारे पास हैं भ्रूण। नेक्स्ट है भ्रूण व तेल युक्त भ्रूणपोष। नेक्स्ट है संपूर्ण फल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एम्ब्रायो, भ्रूण व तेल युक्त भ्रूणपोष, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है, इसमें देखिए मिलान करना है, एक तरफ फल दे रखे हैं और दूसरी तरफ जो है मिलान करना है, किससे ये बने हुए हैं। तो कह रहा है फ्रू। तो देखते हैं इसका राइट आंसर होगा क्या। <coughs> 72 में सबसे पहला हमारा क्या फल, फल जो है वो कैसे बनते हैं? तो फल जो है ओवरी, अंडाशय से बनते हैं ना। ठीक है, तो ये आप मिलान कर लीजिए, ओवरी से मिलेगा, फल अंडाशय से बनेगा। फिर जो बीज है, बीज जो है वो बीजांड। ठीक है, काष्ठ की बात करें तो वुड जो है वो तो तने से ही प्राप्त होती है, और जो बचा हुआ है मंड यानी कि वो लीफ में हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे चार ये हो जाएगा चार एक तीन दो। ठीक है, तो यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा चार एक तीन दो। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं अदरक राइजोम, केसर बीज, अफीम, अफीम की डूडी, ठीक है, और सन जो है तना। अदरक जो है राइजोम से, केसर बीज से, और अफीम, अफीम की डूडी जो होती है उससे प्राप्त करते हैं, सन जो है वो तना से प्राप्त होता है। तो भैया देखिए इसमें ऑप्शन जो बी है केसर, केसर जो है वो बीज से नहीं प्राप्त किया जाता है। केसर कहाँ से? पुंकेसर से प्राप्त की जाती है, पुंकेसर से प्राप्त की जाती है। ठीक है, बाकी सभी यहाँ पे सही हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 74, मटर पौधा है कैसा? कैसा पौधा है? कह रहा है साक है, ये पुष्प है या झाड़ी है या इनमें से कोई नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारे पास हो चुके हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 74 का ए होगा। मटर जो है वो एक क्या है, एक साक है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अफीम पोस्ता या अफीम पोस्त पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? अफीम पोस्त जो है पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं फूल, पत्ते, अधपके फल या मूल। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अधपके फूल। ठीक है, अफीम पोस्त जो है वो अधपके फल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्फिन किससे प्राप्त होती है? मार्फिन किससे प्राप्त होती है? तो ऑप्शंस हमारे पास हैं फूल, पत्ती, फल या तना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, मार्फिन जो है वो फल से प्राप्त की जाती है या प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, सहतूत का फल है। सहतूत का फल क्या है? सोरोसिस। ऑप्शंस हमारे पास हैं सोरोसिस, साइकोनस, समाग या नट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोरोसिस, ऑप्शन ए। ठीक है, सहतूत का फल जो है एक प्रकार का क्या है? सोरोसिस होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 78, निम्नलिखित में से कौन सा एक फल है? ठीक है, कौन सा एक फल है, इस पर बात करनी है। तो आलू, मूली, भिंडी, शकरकंद। तो देखिए आल, आलू तना होता है, शकरकंद ये प्रकंद है और या रूपांतरित, हम्म, और मूली जो है वो जड़ है, और ऑप्शन सी यानी कि यहाँ पे ये हो जाए राइट आंसर हो जाएगा भिंडी। ठीक है, भिंडी जो है वो क्या है, यहाँ पे फल होता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, जिन पौधों में संवहन ऊतक अनुपस्थित होते हैं परंतु भ्रूण का निर्माण होता है। ठीक है, संवहन ऊतक नहीं होते हैं और भ्रूण का निर्माण होता है, ऐस उनको रखा गया है, किसमें रखा गया है? तो देखिए <clears throat> जिनमें संवहन ऊतक अनुपस्थित होते हैं, यहाँ पे पूछा गया है। इससे पहले ये क्वेश्चन अभी देखिए आया था, उसमें संवहन ऊतक उपस्थित था, ये पूछा गया था। ठीक है, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसमें आंसर क्या था, उसमें था टेरिडोफाइटा, क्योंकि उसमें संवहन ऊतक उपस्थित था। लेकिन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ब्रायोफाइटा, क्योंकि इसमें संवहन ऊतक क्या है, अनुपस्थित है और भ्रूण का निर्माण हो रहा है। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट्टी, बंद गोभी का खाद्य अंश होता है। बंद गोभी का खाद्य अंश कौन सा होता है? तो भैया ये ध्यान रखिए, बंद गोभी का खाद्य अंश जो है वो कायिक कलिका जो होती है वही खाने योग्य होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मानव जाति वनस्पति विज्ञान वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसका अध्ययन क्षेत्र है क्या? भैया देखिए, मानव जाति एथनोबॉटनी की बात कर रहा है। इथेनोबॉटनी जो है वो जनजातीय औषधि से संबंधित पौधों जिसमें अध्ययन की जाती हैं वो उसे इथेनोबॉटनी या इथेनोबॉटनी में जनजातीय औषधि से संबंधित पौधों का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82 और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर की उपमा प्रदान की गई है? तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, शायद सभी को पता होगा। आंवला, नीम, आम और तुलसी। तो तुलसी जो है उसे शाकीय भारतीय डॉक्टर की उपमा प्रदान की गई है। यदि दोस्तों हमारा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना न भूलें। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।